जय हिंद। इस वीडियो में लोग रियल एस्टेट की एक छोटी सी कंपनी जिसका नाम housing development and infrastructure limited है, इसके बारे में बात करेंगे। पिछले एक सप्ताह से इस कंपनी के शेयर प्राइस में लगातार गिरावट हो रही है। अब ऐसे में बहुत से लोग इसमें फंस गए हैं, वो जानना चाहते हैं कि इसका शेयर प्राइस ऊपर कब उठेगा ताकि वो प्रॉफिट बुक करके बाहर निकल सके। तो इस वीडियो में हम लोग इसी चिंता को दूर करने का प्रयास करेंगे और आपको बताऊंगा कि इसका जो फंडामेंटल है और इसके बिजनेस मॉडल के हिसाब से कंपनी का फ्यूचर कितना ब्राइट है, ताकि इसमें बने रहना है या निकल जाना है ये आप सभी को आसानी से समझ में आ सके। आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए दोस्तों, यह जो कंपनी है housing development and infrastructure limited, इसी को शॉर्टकट में HDIL के नाम से जाना जाता है। यह कंपनी उन्नीस सौ छियानवे में इनकॉर्पोरेट हुआ था और यह रियल एस्टेट से जुड़ी हुई कंपनी है, अर्थात जमीन और प्लॉट का कारोबार करती है, मकान बनाती है और उसको बेचने का काम करती है। अब समझिए, इस कंपनी का मार्केट कैप है तीन सौ उनतीस करोड़ रुपया, यानी कि एक पेनी स्टॉक है और शेयर प्राइस देखिए सात रुपया है। आज के दिन का शेयर प्राइस है और देखेंगे तो नीचे जा रहा है क्योंकि इसमें लगभग पाँच परसेंट का लोअर सर्किट लगा है, तो पाँच परसेंट के हिसाब से इस कंपनी का शेयर प्राइस रोज नीचे जा रहा है। हाई लगा चुका है नौ रुपये का और देखिए ये जो हाई लगाया है अभी पिछले ही माह में पच्चीस जन पच्चीस मार्च को लगाया था, उसके बाद से शेयर प्राइस डाउन जाने लगा। अभी देखिए जब से यह डाउन जा रहा है तो लगभग एक सप्ताह में देखेंगे साढ़े सत्रह परसेंट यह शेयर टूट चुका है। एक माह में देखेंगे तो सतहत्तर पॉइंट एक एक परसेंट का रिटर्न इसका अभी भी पॉजिटिव में है, क्योंकि अभी अभी तो यह गिरना शुरू हुआ है, लगभग एक सप्ताह हुआ ही। अगर एक माह तक इस कंपनी का शेयर प्राइस लगातार लोअर सर्किट में रहा या शेयर प्राइस लगातार गिरते रहा तो एक माह का जो रिटर्न है यह भी निगेटिव में आ जाएगा। एक साल का रिटर्न इसका पचास परसेंट है। अब देखिए बहुत सारे लोग सोचेंगे कि साल भर का रिटर्न का जो एक माह का रिटर्न है वो एक, एक साल से अधिक है, मतलब सालाना रिटर्न अधिक होना चाहिए, लेकिन यहाँ सालाना रिटर्न कम है। तो देखिए ऐसा नहीं है। मान लीजिए आप कोई बिजनेस करते हैं और आपको साल भर में जितना मुनाफा होता है उतना किसी एक मंथ में किसी फेस्टिवल के कारण आपको अच्छा खासा मुनाफा हो जाता है, मतलब आपका एक माह का इनकम पूरे साल भर के इनकम से ज़्यादा हो जाता है। तो यह संभव है, एक माह का रिटर्न एक साल के रिटर्न से अधिक हो सकता है, इसलिए इसमें ज़्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। अब देखिए हम लोग इसके रेजिस्टेंस लेवल की बात करते हैं। इसका जो पहला रेजिस्टेंस लेवल है सात रुपये अंठावन पैसा है। हालांकि अभी शेयर प्राइस नीचे जा रहा है तो अभी सपोर्ट लेवल की बात करते हैं। तो देखिए जो पहला सपोर्ट लेवल है सात रुपये बारह पैसा का है और शेयर प्राइस कितना है सात रुपया, यानी कि जो पहला सपोर्ट लेवल था उसको यह ब्रेक कर चुका है। और दूसरा सपोर्ट लेवल है छः रुपये अठासी पैसा का, लेकिन इसमें पाँच परसेंट का लोअर सर्किट लगा है, तो पूरा उम्मीद है कि इसका जो दूसरा सपोर्ट लेवल है इसको भी यह ब्रेक कर देगा, यानी कि शेयर प्राइस इससे भी नीचे अभी जाएगा। और आर एस आई देखेंगे तो लगभग साठ के आसपास है, मतलब मेरे ख्याल से मेरा जो अनुमान है कि आर एस आई अभी तीस पैंतीस के आसपास आएगा, उसके बाद ही शेयर प्राइस फिर ऊपर जाने की कोई संभावना है या अपर सर्किट लगने की कोई चांस है। देखिए बहुत सारे लोगों को ये समझ में नहीं आता है कि आर एस आई क्या होता है और इसका शेयर प्राइस पर क्या असर पड़ता है। तो मैंने आर एस आई के ऊपर एक कंप्लीट वीडियो बनाया हुआ है जिसका लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या आप चाहें तो प्लेलिस्ट के शेयर मार्केट वाले फोल्डर में जाके भी देख सकते हैं, आपको यह समझ में आ जाएगा। अब हम लोग बात करते हैं फंडामेंटल का कि रियल एस्टेट से जुड़ी हुई कंपनी है तो इसका फंडामेंटल कितना मजबूत है। तो देखिए अगर क्वार्टरली रिजल्ट की बात करें तो हमारे पास सिर्फ मार्च दो हज़ार इक्कीस तक का ही डाटा अवेलेबल है। मैंने अलग अलग वेबसाइट पर जांच किया, सभी वेबसाइट पर मार्च दो हज़ार इक्कीस तक का ही इसके जो क्वार्टरली रिजल्ट का डाटा अवेलेबल है।
मार्च इक्कीस के बाद का कोई डाटा मुझे नहीं मिला, अगर आपको मिला हो तो comment में ज़रूर बताइएगा। जो डाटा मुझे मिला मैं उसको बेसिस पर आपको बता रहा हूँ कि इस कंपनी का बुक वैल्यू है निगेटिव में। देखिए बुक वैल्यू का मतलब होता है कि अगर मान लीजिए कल को कंपनी डूब जाती है, बर्बाद हो जाती है, तो आपको एज ए शेयर होल्डर्स कितना रुपया मिलेगा। लेकिन यहाँ बुक वैल्यू देखेंगे निगेटिव में है माइनस सैंतालीस पॉइंट पाँच रुपये, यानी कि आपको कुछ नहीं मिलेगा। ओके, और R O E R O C दोनों निगेटिव में कुछ नहीं है। तो अगर आपका इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट है तो आपको शेयर पर साल भर में जो रिटर्न मिलेगा वो भी लगभग नहीं के बराबर ही मिलेगा। इस कंपनी के ऊपर दो हज़ार चार सौ इक्यासी करोड़ रुपये का कर्जा है और मार्केट कैप कितना है तीन सौ उनतीस करोड़ का। कर्जा कितना है दो हज़ार चार सौ इक्यासी करोड़ का, मतलब जितना मार्केट कैप है उससे कई गुना अधिक कर्जा है। तो कंपनी अगर कुछ कमाती भी तो कर्जा चुकाने में अपना पैसा लगाएगी कि अपने शेयर होल्डर को मुनाफा कमा कर देगी। इसलिए जब कंपनी के ऊपर कर्जा हो जिस कंपनी के ऊपर, उसमें इन्वेस्टमेंट करने से बचना चाहिए। देखेंगे कंपनी के पास रिजर्व कुछ नहीं है, फ्री कैश फ्लो बिल्कुल नहीं है, यह भी निगेटिव है माइनस दो हज़ार सात सौ छब्बीस करोड़ का। असेट्स यानी कि जो कंपनी की खुद की संपत्ति होती है वो है तीन हज़ार नौ सौ सत्तर करोड़ रुपये का, और यह भी देखेंगे तो धीरे धीरे डाउन जा रहा है। मतलब टोटली अगर बात करें तो फंडामेंटल बहुत बैड है इस कंपनी का। पता नहीं रियल एस्टेट में आने के बावजूद इस कंपनी का इतना बुरा हाल है किस कारण से है। एक बात तो स्पष्ट है कि मैनेजमेंट ठीक नहीं है, मैनेजमेंट ठीक करना बहुत जरूरी है, उसके बाद ही इसके फंडामेंटल का कुछ हो सकता है। एक चीज़ जो मुझे अच्छा लगा वो ये कि इसमें प्रमोटर्स की हिस्सेदारी अच्छी खासी मात्रा में है, इकतालीस पॉइंट आठ पाँच प्रतिशत इसमें प्रमोटर्स हैं और प्रमोटर्स ने दो पॉइंट पाँच छः प्रतिशत की हिस्सेदारी पिछले छः माह में बढ़ाया है। बाकी पब्लिक की हिस्सेदारी चालीस पॉइंट आठ छः प्रतिशत है और जो विदेशी निवेशक होते हैं जिसे फॉरेन इंस्टीट्यूशन इन्वेस्टर कहते हैं, उनकी हिस्सेदारी सोलह पॉइंट छः तीन प्रतिशत है। देखिए ये जो Housing development की कंपनियां होती हैं उनमें विदेशी निवेशक होते हैं, सामान्यतः ऐसा देखा जाता है, तो यह थोड़ा सा पॉजिटिव साइन है। अब समझिए इस कंपनी का जो शेयर प्राइस है बहुत ज़्यादा अप एंड डाउन ट्रेंड वाला रहा है और इस तरह की जो शेयर प्राइस होते हैं जिस कंपनी को, जिसमें प्राइस बहुत जल्दी जल्दी ऊपर जाता है और नीचे आता है, तो इसमें दो चीज़ होते हैं। अगर कोई व्यक्ति फंसा हुआ है तो उसको बाहर निकलने का मौका मिल जाता है और कोई नया व्यक्ति अगर एंट्री करना चाहता है तो उसके लिए भी इसमें तुरंत रास्ता खुल जाता है। तो ऐसे में क्या होता है कि शॉर्ट टर्म में आपको थोड़ा बहुत यह कमा कर दे सकती है, लेकिन लॉन्ग टर्म के नज़रिए से इस तरह के जो शेयर प्राइस वाले कंपनियां होती हैं या बेसिकली इस कंपनी की बात करें, इसमें बने रहना या हैवी इन्वेस्टमेंट करना सही नहीं रहेगा। अगर आप नया व्यक्ति हैं और इसमें नया एंट्री लेना चाहते हैं तो मेरा आपसे सुझाव रहेगा कि आप किसी दूसरे पेनी स्टॉक को चूज कर लीजिए, अगर पेनी स्टॉक में ही आप इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तब। बाकी जो लोग इसमें इन्वेस्टमेंट करके बैठे हुए हैं जिनको नुकसान हो रहा है उनके लिए भी चिंता कोई बात नहीं है, नुकसान में तो बिल्कुल नहीं बेचना है, बने रहिए। जब शेयर प्राइस ऊपर जाएगा तो वहाँ पर आप प्रॉफिट बुक करके, या प्रॉफिट नहीं भी बुक हो तो कम से कम लागत निकाल के जल्दी से निकल जाएगा, क्योंकि कंपनी का फंडामेंटल बिल्कुल सही नहीं है। उम्मीद करता हूँ मेरी बातें आपको समझ में आ रही होंगी, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।